दोस्तो सोचल मीडिया के उपर दिल्ली मैट्रो का एक वीडियो असना शेज़ी से वारल हुआ कि ट्विटर के उपर कुछ ही देर में दिल्ली मैट्रो ट्रेंड करने लगा अब आप सोचे होंगे कि यह वीडियो क्या है तो मैं आपको सबसे पहले यह वीडियो दिखाना चा झाल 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 तो वीडियो देख लिए आपने ये वीडियो दिल्ली मैटरो का बताया जा रहा है दिल्ली मैटरो का ये वीडियो वायरल होने के बाद ट्विटर के ओपर क्रेंट करने लगा जिसको लेकर लोग अपनी नाराज़गी जताने लग गए कि होली के नाम पर ये इस तरीके से अस्क्लीलता पढ़ोशी जा रही है लोगों को इसमें दिल्ली पूलीस खामोस क्यूं है, ऐसे विडियो बनाने वाले लोगों के ऊपर एक्शन क्यूं नहीं लेती है लेकिन इसको लेकर सदावापरीन ने क्या लिखता है वो आपके स्क्रीन पर सदावापरीन लिखती है दिल्ली मैटरो का दिरिश से क्या ये भी संस्कृति का हिस्सा है क्या इससे किसी की भावना आहत नहीं होती क्या इससे बाकी यातरियों को किसी भी परकार की कोई तकलीफ नहीं होती विनिता यादव ने लिखा है दिल्ली मेटरो में असलीलता की हदे पार हॉली के नाम पर किया अभधर डांस वीडियो वाइरल दिने इस नाम के क्यूजर लिखते है व्यू आफ दिल्ली मेटरो इस अल्सो अपार्ट आफ कल्चर उसके बाद आप देखिए हिंदुस्तान ने भी इस वीडियो को लेकर ट्वीट किया है लिखा है इंसिडन्ट होली ओफ गल इन दिल्ली मेटरो पीपल एंगरी ओवर वाइरल वीडियो बहुत सारे लोग इस वीडियो को लेकर गुस्से में है बता रहे है कि क्या इस तरीके से करना दिल्ली मेटरो में ये ठीक है वहीं आप देखते हैं जब नमाज लोग पड़ लेते हैं रेन में या फिर मेटरो में तो फिर किस तरीके से हंगामा हो जाता है प्लेटपॉम पर हंगामा हो जाता है लेकिन यहाँ पे सब कोई खामोस है उसके बाद न्यूस 24 का भी ये क्वेट आप देख सकते हैं इसी वीडियो को लेकर न्यूस 24 ने भी ट्वेट किया है लेकिन आपकी क्या राए है इस खबर के बारे में जो आपको देखने को मिल रहा है लगतार दिल्ली मेटरो में जो कुछ भी हो रहा है जिस तरीके से हो रहा है और उसको लेकर जिस तरीके से लोग आवाज उठा रहे लगतार उसके बारे में आप अपनी राए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजे मिलते हैं आप सब्ले वीडियो में